Girls, today we will start our lesson number three. आज हम अपना Lesson-3 स्टार्ट करेंगे and the name of our lesson is different puzzle. Different puzzle ये वर्ड मैंने क्यों बोला? Puzzle तो आपने, Puzzle का मीनिंग क्या होता है? The Hindi meaning of puzzle is that पहेली या थोड़ी सी दिमाग की माथापच्ची। आप पहेली जो है ये तो आपसे हिंदी वाली मैडम भी पूछती है, लेकिन ये डिफरेंट मैंने क्यों कहा? क्योंकि ये कुछ डिफरेंट टाइप की Puzzle है। इसमें मैं सिर्फ आपसे कोई छोटी सी दो लाइन पूछ के और उसका आंसर नहीं पूछने वाली हूँ, बल्कि इसके अंदर मैं दो स्टेटमेंट देने वाली हूँ। मैं उन स्टेटमेंट को आपको समझाऊंगी और फिर मैं आपसे आंसर पूछूंगी। तो गर्ल्स, आज हम एक नई चीज पढ़ने वाले हैं। So we will start our lesson.
Logical reasoning is the ability to understand statements to arrive at an answer. जो लॉजिकल रीजनिंग है वो एक ऐसी योग्यता है, तर्क शक्ति एक ऐसी योग्यता है जिसकी मदद से हम स्टेटमेंट को समझ के और एक उत्तर तक पहुंच सकते हैं। This skill promotes active learning. ये जो स्किल है ये हमको किसमें मदद करती है? एक्टिव लर्निंग में। Whereby children are encouraged to ask questions that increases their ability to comprehend. और इससे क्या होती है, जो चिल्ड्रन है उसकी जो चिल्ड्रन जो है वो इनकरेज होते हैं ताकि वो टीचर से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ सके। नहीं तो ऐसा होता है कि जो स्टूडेंट होते हैं वो टीचर से कुछ पूछते ही नहीं है, तो उसकी वजह से कई बार टीचर भी कंफ्यूज हो जाती है कि उन्होंने जो समझाया है वो किसी स्टूडेंट को समझ में आ भी रहा है या नहीं। Four children are measuring their heights. जो चार बच्चे हैं वो क्या कर रहे हैं, अपनी हाइट को माप रहे हैं। They found the following. तो उनको क्या मिला? फर्स्ट स्टेटमेंट है Sara is taller than Clara but not taller than Tara. जो सारा है वो क्या है, क्लारा से लंबी है, लेकिन जो थारा है उससे कैसी है, छोटी है, मतलब उससे ज्यादा लंबी वो नहीं है। और सेकंड स्टेटमेंट है Lara is not as tall as Clara. जो लारा है वो क्लारा से लंबी नहीं है। एक बार फिर से हम स्टेटमेंट को देखेंगे। फर्स्ट स्टेटमेंट है Sara is taller than Clara. जो सारा है वो क्लारा से कैसी है, लंबी है, but not taller than Tara, लेकिन थारा से लंबी नहीं है। Lara is not as tall as Clara, और जो लारा है वो क्लारा से लंबी नहीं है। Who is the tallest and who is the shortest? अब आपसे क्वेश्चन पूछा है कि इन चारों गर्ल्स में जो चार गर्ल्स हैं यहाँ पे, थारा, क्लारा, सारा और लारा, इन चारों में किसकी हाइट सबसे ज्यादा है, कौन टॉलेस्ट है और कौन सबसे छोटी है, कौन शॉर्टेस्ट है। Name the girls.
So girls, I show the pictures of this girls. अब मैं क्या कर रही हूँ, आपको इन गर्ल्स की पिक्चर दिखा रही हूँ। देखो ये चार गर्ल्स हैं। अब क्या टाइम आ गया, अब हमारे पास में टाइम है आंसर लिखने का। तो हमारा आंसर क्या रहेगा, जो सबसे फर्स्ट पे गर्ल खड़ी है उसका नाम क्या है, थारा। उसके जस्ट पीछे वाली, उसकी हाइट उससे कम है, उसका नाम क्या है, सारा। और जो सारा के पीछे खड़ी है उसका नाम क्या है, क्लारा। और जो सबसे पीछे है उसकी हाइट सबसे छोटी है, वो क्या है, शार्टेस्ट। वो इन चारों गर्ल्स में शार्टेस्ट है, सबसे छोटी हाइट की है, उसका नाम क्या है, लारा। तो गर्ल्स, अब आपको ये Puzzle समझ में आई। ये जो Puzzle है ये इसीलिए दी है, ये आपके सिलेबस में इसीलिए इंक्लूड की गई है ताकि आप अपनी मेंटल एबिलिटी का यूज करके और आंसर तक पहुंचे। हमेशा सिर्फ जो क्वेश्चन आंसर है उन्हीं को याद करने में विश्वास नहीं रखें, बल्कि उत्तर तक खुद भी पहुंचे, चीजों को समझ के। Then girls, we will start our fourth lesson and our fourth lesson is international sporting events. हमारा जो फोर्थ लेसन है वो क्या है, lnternational Sporting Events. अब आपको इंटरनेशनल वर्ड जो है वो नया लग रहा है, मगर आप नेशनल वर्ड से तो फेमिलियर है, आप इसको पहचानते हैं। तो नेशनल का मीनिंग क्या होता है, राष्ट्रीय। ऐसे गेम जो कि हमारे देश में होते हैं, हमारे राष्ट्र में होते हैं, उनको हम नेशनल स्पोर्ट्स कहते हैं। और इंटरनेशनल का मतलब क्या होता है, जब बहुत सारे नेशन आपस में कोई गेम खेलते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरनेशनल गेम्स। मतलब इंटरनेशनल गेम में क्या होंगे, बहुत सारे अलग-अलग देशों के जो स्पोर्ट पर्सन हैं वो आएंगे और उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। स्पोर्ट्स तो आप सभी को पता है, स्पोर्ट्स आपका सबसे फेवरेट पीरियड होता है। और उसके बाद में इवेंट्स, इवेंट्स का मतलब होता है घटना। तो जो इंटरनेशनल लेवल पे जो भी स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं उनके बारे में हम इस लेसन में पढ़ेंगे। Sports and games. International sporting events provide a platform for sport persons from all over the world. जो इंटरनेशनल स्पोर्ट इवेंट्स होते हैं वो क्या देते हैं, सभी स्पोर्ट पर्सन को, पूरे वर्ल्ड के जो स्पोर्ट पर्सन हैं उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं, ताकि एक मंच प्रदान करते हैं ताकि सभी स्पोर्ट पर्सन वहां आए और उसके अंदर पार्टिसिपेट करें। To come together and compete with each other in true spirit of the game. वो वहां आए और क्या करें, आपस में कॉम्पीट करें, कंपटीशन करें, और जो उनकी एक स्पिरिट होती है, जो खेल भावना होती है, उसके साथ खेलों को खेलें।
अब कौन कौन से गेम है इसके अंदर? सबसे पहले जो गेम दे रखा है वो है आपका एथलेटिक्स। एथलेटिक्स सबसे पहले कब हुआ था? It is first held in 1930। ये सबसे पहले कब हुआ था? 1930 में। वेयर मतलब कहाँ हुआ था? हैमिल्टन, कनाडा। ये दो कंट्रीज है, दो सिटी है जहाँ पे ये हुआ था, एक हैमिल्टन में और एक कनाडा में। How often मतलब ये अक्सर कब होता है? तो वंस इन फोर ईयर। ये कब होता है? चार साल में एक बार। अब अदर डिटेल्स, इसके बारे में और क्या-क्या डिटेल्स हैं? तो अदर डिटेल्स है कि India is a member nation of Commonwealth countries. जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज है उसका इंडिया भी एक मेंबर है। नेक्स्ट है आपका फुटबॉल। तो फुटबॉल क्या है? फुटबॉल भी कब हुआ था? ये भी फर्स्ट हेल्ड है 1913। ये भी सबसे पहले 1930 में ही हुआ था। कहाँ हुआ था? उरुग्वे और South America. Once in four years, ये भी चार साल में एक बार होता है। Brazil has won this cup five times. जो ब्राजील है उसने पांच बार इस कप को जीता है, मतलब इस गेम में पार्टिसिपेट करते हुए पांच बार वो जीता है। नेक्स्ट गेम है आपका बास्केटबॉल। ये सबसे पहले कब हुआ था? 1950 में। कहाँ हुआ? Argentina and South America. कब होता है ये? तो वंस इन फोर इयर्स, ये भी चार साल में एक बार होता है। इस ट्रॉफी is called Naismith. इस गेम को जीतने पे जो ट्रॉफी मिलती है उसका नाम क्या है? नेस्मिथ। और जो आपका नेक्स्ट गेम है वो क्या है? टेनिस। ये कब हुआ था सबसे पहले? 1877 में। कहाँ हुआ? विंबलडन और लंदन में। कब होता है ये? तो एवरी ईयर। ये जो गेम है ये हर साल होते हैं। It is one of the four grand slam tennis tournament. ये क्या है? ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है। उसके बाद में है आपके पैरालंपिक्स। जो पैरालंपिक्स गेम है ये सबसे पहले कब हुए थे? 1992 में। कहाँ हुए? लंदन और इंग्लैंड में। कब होते हैं ये? तो वंस इन टू ईयर, ये दो साल में एक बार होते हैं। This is held for differently abled people. ये अलग-अलग लोगों के बीच में होते हैं। Now it is the time of your quiz. अभी तो हमने लेसन में क्या पढ़ा कि कौन-कौन से स्पोर्ट इवेंट्स होते हैं, कहाँ-कहाँ होते हैं, कब हुए हैं सबसे पहले और इनकी डिटेल्स के बारे में। अब आ गया है टाइम जब आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे और आपको उनके उत्तर देना है। तो your first question is the 2018 Commonwealth Games were held in. सबसे पहले जो 2018 का कॉमनवेल्थ गेम हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो वो कहाँ हुआ था? गोल्ड कोस्ट, क्वींसलैंड, ऑस्ट्रेलिया। ये गोल्ड कोस्ट सिटी में हुआ था क्वींसलैंड की, और ये कौन से देश की है? ऑस्ट्रेलिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 2018 FIFA World Cup took place in. जो 2018 का फीफा वर्ल्ड कप हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था ये? रशिया में। Next one is who won 2018 FIFA World Cup. 2018 का फीफा वर्ल्ड कप किसने जीता था? किसने जीता था? फ्रांस ने। फोर्थ क्वेश्चन है where was 2016 summer Paralympics held. 2016 का जो समर पैरालंपिक्स था वो कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था रियो डी जेनेरियो में। और जो रियो डी जेनेरियो है ये कहाँ का है? ये ब्राजील की एक कंट्री है और वहाँ का ये क्या है? एक छोटी सी एक सिटी है। फिफ्थ है आपका who won the first gold medal for India in 2016 Paralympics. 2016 का जो आपका पैरालंपिक्स हुआ था इसके अंदर पहला गोल्ड मेडल किसने जीता था? तो वो जीता था थंगवेली मरियप्पन ने। नेक्स्ट है who is the first Indian woman to win a medal in shot put at summer Paralympics. पहली कौन सी भारतीय महिला थी जिसने समर पैरालिम्प जो शॉटपुट में समर पैरालंपिक्स हुआ था उसके अंदर गोल्ड मेडल जीता था? तो वो थी Deepa Malik. So girls, our lesson is completed. अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में नए लेसन के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।